नमस्कार, MH1 News में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ मौलिका शर्मा दीपावली की रात मालक्षमी के आगवन की रात मानी जाती है भारत ही नहीं, विदेशों में भी पूरे जोश और उत्था के साथ मनाए जाने वाले प्रमुक्तोहरों में से एक है दीपावली मानिताओं के अनुसार यदि आप अपने घर में मालक्षमी का परवेश चाहते हैं तो बहुत जरूरी है कि आप अपने घर को स्वच्छ रखें और अच्छे से सजाएं साफ सफाई के अलावा भी कई मास्तु टिप्स हैं जिनें अपना कर इस दिपावली आप अपने जीवन में खुशाली, प्रसन्यता और सम्रिधी पा सकते हैं तो आज हम आपको बताएंगे कैसे छोटे छोटे और महत्पून वास्तु टिप्स अपना कर आप मालक्ष्मी को प्रसन्द कर सकते हैं कैसे वास्तु के उपाए घर में सकरात्मक उरजा ला सकते हैं दिवाली के पावन पूरित अवसर पर घर की साथ सज्जा के साथ साथ कैसे पूजन के दौरान वास्तु की भूमी का अच्छे और सुखत परिणाम दे सकती है ऐसी तमाम खास जानकारियां देने के लिए हमारे साथ मौजूद है विश्विख्या जोतिशाचारे वास्तु एक्सपर्ट नाडिवेद पनित सुनिल भारत द्वाजी स्वागत करते हैं गुरुजी का गुरुजी बहुत बहुत स्वागत है आपका नमस्कार दिपावलि की आज चर्चा रहेगी सर प्रतम तौब sleepy कि साफ सफाई दीवालि हे दिन क्यों कि जब किसी मुक्ष अधिति का घर आवां करते मना है किसी मुख किसी बीछिधी को अगर हम घर में बुलाते हैं तो अपने घर की सबसे पहले सफाई करते हैं और यहां पर किसको बुलाना है हमने नारायन के साथ नारायनी को बुलाना है महामाई को बुलाना है मालक्षमी को बुलाना है और लक्षमी को बुलाने के लिए लक्षमी की किर्पा भी तो चाहिए और किर्पा के लिए क्या करना होगा नहिमान आएंगे घर हमारे तो अथिती के लिए उनकी साफ सफाई का भी इंतिजाम करना होगा और वो कौन करेगा हर प्राणी करेगा जिसको अपने घर में महामाई को सुलाएं क कहां से शुरुआत की जा और कहां पर खत् nuris विशंट एंग हों एगर सुलाइड की बात करें तो यहां Skoll嗎 पूर उत्तर के उत्तर पूर्व यानी २ि इसपान में इस इस्थाधहर नमामी Cash कहां का वासी वहां है इसान का इसान वास्तु पूरुस का सिर है इस इस था अच्छा आपका सिर बिलकुल दुरुस्थ होगा ना हमारे एक और बात का कहते हैं सर थंडा पेट नरम पेर गरम पेट नरम सर थंडा तो गार कशाट्र को मारो डंडा यानि की फिर जुरूद नहीं डाटर की तो आप दुरूस्त हैं दुरूस्त का मदब बलकुल संपयोए और आपका जब सफाइब करें ईसान से सफाइब करें नौषी इस स्प्रारम करें साउध वेस तक जांग साउध वेस्ट एक वरकिरसे सफाई कर सफाइ का तात्पर्र्रे क्या होता है। वह सुनधर तात्पर्रे जब आप है है आप दो दिन से इस नाम नहीं करो है है आपके शरीर में क्या होगा वाथ लेजीनेस भिठार्जिकनेस एक दम डॉजीनेस लगेगी आपको लगिए अलस बहुत आलस कटू विद्जय न धनम अब यहां धन की बातकी है क्योंकि लक्षमी जी साथ जुड़ी हैं आपके लक्षमी जी साथ जुड़ी है तो आलस नहीं आना आपने सफाई के लिए सबसे पहला काम क्या करना है अपने सरीर की सफाई करनी है फिर उसके बाद आपने अपने घर की पवित्रता बढ़ाना पवित्रता के बाद ही देवता का वास होगा और लक्ष्मी जी को सबसे ज़्यादा पर ये क्या सफाई संदरता सजा हुआ साज सजा से सजा हुआ घर हम यहीं बताएंगे आपको कि महामाई हर दिन हर प्रानी के घर पर आती है और दिवाली बाले रात तो मैवसय की रात है ये मावस की रात दिवादी का महामाई का वाह AT तो इज़न सफाई करते समे इन बातों का खास ध्यान रखीती हैं आप मुछते हैं सफाई में बहुत जादा जरूरी क्या एक तो आपका मन हो जैसे आप परसाद मना देवन नवा परसाद यह सोच जुड़ गई कि पहले देवता को ग्रेंड करने लोग है ऐसे